नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, मैं रितेश पटेल आप सभी का स्वागत करूँगा बिहार paramedical के number one channel study with Ritesh में। Bihar paramedical 2024 का एग्जाम समाप्त होने के बाद अब आपके मन में सिर्फ एक ही क्वेश्चंस आ रहा होगा कि सर इस बार की कट ऑफ क्या जाएगी, सर मेरे 45 प्लस क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं, सर मेरे 50 प्लस क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं, मेरे 60, 65, 70, तो क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे इन संपूर्ण चीज़ों के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको कैटेगरी वाइज बताऊँगा, ठीक है, कि कट ऑफ क्या रहेगी। तो देखो, अगर आप यूआर कैटेगरी के अंतर्गत आते हो, यानी आप जनरल हो, तो जनरल हो, अगर आपने 45 प्लस क्वेश्चन सही किए हैं तो इजीली आपको जो है यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, बहुत से बच्चों का तो मेरे पास यही मैसेज आया कि सर मेरा 45 प्लस क्वेश्चन सही है, सर मैं बीसी से हूँ, ईबीसी से हूँ, एससी एसटी, तो खैर यहाँ पे यूआर वालों को भी मिल जाएगा, ठीक है, इजीली मिल जाएगा। मैं ये नहीं कह सकता कि आपको जीएनएम मिलेगा, एएनएम मिलेगा, फार्मेसी मिलेगा, है ना, I am not sure, but इतना मैं श्योर हूं कि कोई ना कोई कोर्स आपको मिल जाएगा, ठीक है। वैसे जीएनएम की भी पॉसिबिलिटी पूरी बनी हुई है, ठीक है। हाँ, अब बोलोगे कि सर जीएनएम कितने में मिलेगा, तो अगर आप जो है मतलब 48 प्लस पार जाते हो, 48 प्लस क्वेश्चन अगर आप सही करके आए होंगे तो यहाँ पे आपको इजीली जीएनएम मिल जाएगा, इजीली, ठीक है। क्योंकि एक क्वेश्चन सही होने पे या फिर एक क्वेश्चन गलत हो जाने पे तो रैंक में जो है बहुत ही बड़ा डिफरेंस आ जाता है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। तो यहाँ पे यूआर कैटेगरी में हो और 45 प्लस क्वेश्चन सही है तो इजीली आपको कोई ना कोई कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। जीएनएम मिलने की पॉसिबिलिटी है, लेकिन अगर आप 48 प्लस लेके आते हो तो इजीली जीएनएम मिल जाएगा। अब बात करेंगे बीसी कैटेगरी वाले बच्चों की, ठीक है। तो बीसी में अगर आपका, अगर आपने 42 प्लस क्वेश्चन सही किए हैं, 42 प्लस क्वेश्चन अगर आप सही करके आए हो तो इजीली यहाँ पे जो है, यहाँ पे भी आपको जीएनएम, एएनएम, फार्मेसी इत्यादि कोर्स मिलने की पूरी पॉसिबिलिटी बनी हुई है। मेन जो कंपटीशन है वो जनरल वालों के बीच में होता है, लेकिन अगर जो बच्चे यूआर कैटेगरी में है और आपने ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनवा लिया है तो इजीली आपको मिल जाएगा, 45 प्लस पे इजीली जीएनएम मिल जाएगा। किनको? जो यूआर कैटेगरी में है लेकिन उन्होंने ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिकली वीक सेक्शन वाला सर्टिफिकेट बनाया है जिस पर 10% का रिजर्वेशन है, तो उन बच्चों को इजीली जीएनएम मिल जाएगा, ठीक है। तो ये बीसी कैटेगरी की बात थी। अब इसके बाद जो है हम लोग बात करेंगे ईबीसी में, ईबीसी वाले बच्चों के, ठीक है। तो ईबीसी में यहाँ पे 40 प्लस क्वेश्चन सही अगर आपने किए हैं तो इजीली मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो है एससी कैटेगरी वाले बच्चों की बात करेंगे तो एससी में जो है 38, अगर आपने 38 प्लस क्वेश्चन सही करके आए हैं आप तो इजीली मिल जाएगा। यदि आपका कैटेगरी एसटी है और एसटी में 35 प्लस क्वेश्चन अगर आप सही करके आए हैं तो इजीली मिल जाएगा। अब बात करेंगे ईडब्ल्यूएस की, तो ईडब्ल्यूएस में यदि आपने बयालीस प्लस क्वेश्चन सही करके आए हैं आप तो इसलिए आपको कोई भी कोर्स मिल सकता है, ठीक है। तो ये बच्चों इस बार की कट ऑफ रहेगी, यानी मैंने मार्क्स बेसिस पे भी बताया, रैंक बेसिस पे अभी मैं नहीं बता सकता, ठीक है, क्योंकि रैंक बेसिस पे उसके लिए एक अलग से वीडियो बनानी होगी, अलग से मैं आपको समझाऊंगा कि कितने रैंक तक वाले को मिलेगा। फिलहाल जो है अभी आपका डाउट यही था कि सर मैं इस कैटेगरी से हूं तो कितना क्वेश्चन सही होना चाहिए, ठीक है, तो ये तो मैंने बता दिया। अब देखिए बहुत से बच्चों का एग्जाम सही नहीं गया है, कहीं ना कहीं उनकी प्रिपरेशन ठीक नहीं रही होगी, या बहुत बच्चे लेट से ज्वाइन किए होंगे, लेट से हमारे चैनल पे आए हैं। लेकिन अगर वो बच्चे, आप लोगों ने देखा ना बच्चों की क्या result रहा हमारे इस प्लेटफॉर्म का, आप लोगों ने result भी देखा, कल मैंने आंसर की मिलवाया, हर एक क्वेश्चन, लगभग हर एक क्वेश्चन है ना, मतलब यहाँ पे बोल सकते हो कि 70% क्वेश्चन हमारे पढ़ाए हुए कंटेंट से मिला है, ठीक है। मैंने आपको प्रूफ भी दिया था आंसर की के साथ कि देखिए एक क्वेश्चन मतलब जो पूछा गया था वही क्वेश्चन पेड कोर्स वाली बैच में भी करवाया गया था, यूट्यूब वाले क्लासेस में भी करवाया गया था, तो बहुत से क्वेश्चंस का मैंने प्रूफ दिया था, ठीक है। और उसके बावजूद भी जो है आप बच्चों का फीडबैक देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो राम प्रवेश एग्जाम देने के बाद बच्चों का ये फीडबैक है जो हमारे व्हाट्सएप पे सेंड किया गया था। काफी बच्चे हैं बच्चों, काफी बच्चों ने फीडबैक दिया है, ठीक है, एग्जाम से रिलेटेड, मतलब एग्जाम कैसा गया उनका आप खुद देख सकते हो, पढ़ सकते हो, ठीक है। बहुत जबरदस्त एग्जाम गया है, ठीक है। तो अगर आप भी bihar paramedical 2025 की तैयारी करना चाहते हैं, आप भी जुड़ना चाहते हैं हमारे बैच से, तो आप जुड़ सकते हैं। इसके लिए न्यू बैच जो है एक तारीख से लॉन्च हो रहा है, ठीक है। इस बैच का नाम है bihar paramedical टॉपर बैच, ठीक है। और ये कंप्लीट बैच है, ये मिल रहा है आपको मात्र छह सौ निन्यानवे रुपीज में, आपको एक साल तक पढ़ाया जाएगा। अब सोच लो, अभी से अगर आप एडमिशन लेते हो तो जब तक 2025 का एग्जाम नहीं हो जाता है तब तक आपको क्लासेस दी जाएंगी, है ना, recorded video, notes, PDF, test वगैरह, बुक्स वगैरह, हर एक चीज मिलेगी आपको, ठीक है, इसी फी में, ठीक है। हाँ, मटेरियल सब प्रकार का मिलेगा। तो अब इस बैच में एनरोलमेंट लेने के लिए आप दिए गए नंबर पे हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं, या खुद भी आप जो है इस बैच में एनरोलमेंट ले सकते हैं। आपको Study with Ritesh ऐप को इंस्टॉल करना होगा, उसके बाद रजिस्टर करना होगा, अपना नाम, जीमेल, मोबाइल नंबर डाल के पेड कोर्स वाले सेक्शन में जाना है, और उसके बाद वहाँ पे शो होगा bihar paramedical topper batch 2025। Paid course में जाओगे, पेड कोर्स में जाने के बाद होम पे जाना है, उसके बाद वहाँ पे शो होगा bihar paramedical topper बैच 2025, वहाँ से बाई now कर लेना है। उसके बाद आप हमें मैसेज कीजिएगा इस नंबर पे, इस नंबर पे मैसेज कीजिएगा, आपको एक ग्रुप में भी ऐड कर देंगे जहां पर आपको क्लास से रिलेटेड हर एक अपडेट मिलती रहे, ठीक है। और देखिए बच्चों, कहीं ना कहीं वही बच्चे बाजी मारेंगे इस बार जो शुरू से लगे हुए हैं, शुरू से लगे हुए हैं, उनका तो रिवीजन इतना हाई लेवल का हो चुका था, वही बच्चे ने काफी मैसेज भी किया है। जो बच्चे लगातार देखा जाए मतलब तीन चार महीने पाँच महीने पहले से पढ़ रहे हैं, है ना, एकदम सीरियस होके, तो वो बच्चे कहीं ना कहीं 70 प्लस क्वेश्चन सही करके आने वाले हैं। और देखना बच्चों, हर एक बच्चों का लाइव इंटरव्यू भी आपके सामने हम लेकर आएंगे, ठीक है। तो चलिए, I hope आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।